अभी मेरे पास एक प्रश्ण है वो इस समय के विशय से तो नहीं जुड़ा लेकिन मैं जोड़ के जरूर उत्तर दे देता हूँ आजकल हमारे घरों में पेपसी कोक से भी जादा नूडल्स खाया जा रहा है पेपसी को कम हुआ है पिछले दो तीन साल में अच्छा हुआ नूडल्स खाया जा रहा है तो नूडल्स के बारे में आपको एक जानकरी दे दूँ कि सबसे खराब वस्तु अगर खाने की कोई हो सकती है कच्रे में कच्रा तो वो यही है नूडल्स एक तो मैदे की है, उपर से सडा हुआ है छे साथ दिन मैदे को सडा के रखा जाए, तब नूडल्स तयार होता है और इस नूडल्स में टेस्ट लाने के लिए सुर के मास का रस मिलाया जाता है बिना उसके नूडल्स बन ही नहीं सकता जो मैगी है ना मैगी या कोई भी नूडल्स सुवर के मास का रस सड़ा हुआ मैदा छेचे दिन पुराना उससे तयार हुआ है अब आप तेह कर लो खाना है या नहीं खाना है